सभी बच्चों को नमस्कार, वेरी गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बेटा जैसे कि आपको पता है कि हर साल की तरह यूआरटीपीजी का बैच यानी राजस्थान यूनिवर्सिटी के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम लगता है एमएससी के लिए, उसका बैच हम इसी दौरान स्टार्ट करते हैं जब आपके बीएससी के एग्जाम लगभग खत्म हो रहे हों तब। अभी एग्जाम्स चल रहे हैं और कुछ दिन और एग्जाम चलेंगे, तो इस बैच को जो कॉन्टिन्यूअस जो बैच है वो तो आपका एक तारीख से ही अपन स्टार्ट करेंगे, बट कल से जो बैच स्टार्ट हो रहा है यानी जो सत्रह तारीख से जो बैच स्टार्ट हो रहा है उसके अंदर आपकी डेढ़ घंटे की क्लास पर डे चलेगी, क्योंकि जो टाइम पीरियड हमें मिलता है एग्जाम होने के तुरंत बाद बीएससी थर्ड ईयर की और एंट्रेंस एग्जाम के बिटवीन का जो टाइम होता है वो टाइम गैप लगभग ज्यादा से ज्यादा हमें एक मंथ या डेढ़ मंथ ही मिल पाता है, ठीक है। यानी डेढ़ मंथ के अंदर अपने को सिलेबस भी कंप्लीट करना होता है, उसके प्रीवियस ईयर भी कंप्लीट करने होते हैं और जो आपका जो सिलेबस है उसे पूरा बाइंड भी करना होता है। तो जब आप बाइंड करते हो सिलेबस को तो टाइम लगता है और पढ़ाने में भी टाइम लगता है, इसलिए हमने ये सोचा है कि एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लास चलने देते हैं ताकि क्या हो, थोड़ा सा फ्लो बन जाएगा, तब तक आपकी एग्जाम कंप्लीट होगी, ठीक है। राजस्थान यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस एग्जाम अभी CUET के अंदर नहीं है, अगले मंथ अगली साल से हो सकता है कि राजस्थान यूनिवर्सिटी भी CUET के थ्रू ही अपने एडमिशंस फिल करे। अभी ऐसा प्रोसेस, ऐसा कोई भी नोटिफिकेशन हमें देखने के लिए नहीं मिला है और मिलता है तो हम बताएंगे, बट अभी किसी भी प्रकार का नोटिफिकेशन नहीं। राजस्थान यूनिवर्सिटी का सेपरेट एग्जाम इस बार भी लगेगा, जैसे दो हज़ार तेईस में लगा था वैसे ही दो हज़ार चौबीस में भी लगेगा, जैसे दो हज़ार बाईस में लगा था सेम एज इट इज. तो मैं बात कर रहा हूं राजस्थान यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम के बैच की। तो इस बैच के बारे में मैं बता दूं तुम्हें, जो RU, CU, DU, JNU, BHU, MSc entrance का एग्जाम है, इसके अंदर हम CUET की भी तैयारी कराएंगे साथ में, ठीक है। जैसे पहले राजस्थान यूनिवर्सिटी का सिलेबस कंप्लीट होगा, जैसे थर्मोडायनेमिक्स चल रही है फॉर एग्जांपल बुक, थर्मोडायनेमिक्स का पहला जो सिलेबस होगा पूरा राजस्थान यूनिवर्सिटी का होगा। उसके अलावा थर्मोडायनेमिक्स के जितने भी टॉपिक्स बचे हुए हैं जो CUET के अंदर काम में आते हैं वो CUET का बैच भी उसी के अंदर इंक्लूड करेंगे। अब जो ये CU, DU, JNU, BHU आते हैं ये CUET के अंदर आते हैं, क्लियर। बट आपको मैं CUET के बारे में बताऊं, इससे अच्छा आपको जो पर्टिकुलर नाम जिससे जानते हो कि आप सीयू में जाना है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जाना है, डीयू में जाना है, जेएनयू में जाना है, बीएचयू में जाना है, तो उसके लिए जो रास्ता है वो CUET का है। पर आपको तो यही है ना कि मुझे जेएनयू में जाना है, तो मैंने इस पे ये इसी तरीके से लिखा है सीयू, डीयू, बीएचयू और जेएनयू MSc Entrance.
Full length test on Rajasthan university pattern, Rajasthan university के पैटर्न से फुल लेंथ टेस्ट करवाए जाएंगे आपके जितने भी टेस्ट होंगे। मान लो पहले जो टेस्ट लगेंगे वो सब्जेक्ट वाइज लगेंगे और उसके बाद जो टेस्ट लगेंगे वो कैसे लगेंगे आपके, फुल लेंथ टेस्ट लगेंगे। डीपीपी आपको मिलती रहेगी और क्लास नोट्स आपको लिखवाए जाएंगे क्लासरूम के अंदर पूरे, जिस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा रहा है। सब्जेक्ट जैसे थर्मोडायनेमिक्स चल रहा है उसका कोई टॉपिक है तो उस टॉपिक के बारे में छोटे क्वेश्चंस किस तरीके से बनते हैं, उसका न्यूमेरिकल कैसे सोल्व करना है, वो सारी डिटेल शॉर्ट टाइम के अंदर उस टॉपिक को कैसे कवर किया जाता है वो इस बैच के अंदर अच्छी तरीके से बचाया जाएगा। टॉपिक वाइज टेस्ट दिए जाएंगे। Previous year solved paper, previous year जो सोल्ड पेपर जो आपको मिलेंगे वो जो आपको पेपर मिलने वाले हैं वो 2000 से लेकर और कब मिलेंगे आपको 2023 तक के पेपर मिलेंगे पूरे। 2000 से लेकर 2023 तक, 23 साल के सोल्ड पेपर आपको यहीं इसी क्लासरूम के अंदर मिलेंगे, कहीं बाहर से खरीदने की जरूरत नहीं है, आपको विद उसी फीस के अंदर इंक्लूड में दिए जाएंगे। ऑनलाइन वाले बच्चों के लिए हो सकता है कि हम उनकी पीडीएफ अपलोड करें, बट यदि कोई बच्चा यहां कोचिंग से आके लेना चाहे तो वो ले सकता है, उसमें किसी प्रकार की कोई दो राय नहीं है, ठीक है, वो यहां से कलेक्ट कर सकता है। अब अपन आगे की तरफ चलते हैं बेटा। देखो यूआरएटीपीजी का जो 2024 का जो बैच है उसका पेपर पैटर्न क्या रहने वाला है। पहली बात तो ये पेपर पैटर्न बहुत सारे बच्चों को नहीं समझ में आता कि सर हम पहली बार आए, हमें नहीं पता पैटर्न पे, पेपर पैटर्न क्या होता है। तो मैं तुम्हें अभी से बता दूं, जो पेपर पैटर्न होता है राजस्थान यूनिवर्सिटी का वो क्या होता है आपका। देखो फिजिक्स, जो मैं ओनली फिजिक्स की बात कर रहा हूं, तो फिजिक्स के अंदर आप BSc part first, second, third और इनमें टोटल कैसे निकलेगा आपका 70 नंबर का, 100 नंबर का पेपर होगा पूरा। कितने नंबर का पेपर होगा? 100, मैक्सिमम मार्क्स 100 नंबर का पेपर होगा। 100 नंबर में से आपका 70% निकलेगा, 70% पेपर का निकलेगा और 30% average percentage BSc, BSc first year, second year, third year तीनों का जो एवरेज है उसका 30% निकलेगा। कितना निकलेगा? 30% निकलेगा। और फिर उन दोनों का ऐड होके मेरिट बनेगी और उस आधार पे आपको राजस्थान यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन मिलेगा। क्लियर? जो बच्चे नए हैं, किसी भी प्रकार की डाउट है वो अपने इस नंबर पे संपर्क कर लेना मुझसे। बाकी प्ले स्टोर से जाके आप ऐप डाउनलोड करना चाहते हो तो Amplitude Classes आपका जो एप्लीकेशन है वो अवेलेबल है। आप चाहते हो कि हम सर लैपटॉप के अंदर देखना चाहते हैं तो विंडोज एप्लीकेशन भी Amplitude Classes के नाम से अवेलेबल है, आप वहां विंडोज एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो। अब सर हमें जो पढ़ना है वो क्या-क्या पढ़ना है, वही पढ़ना है जो आपको आप जनरली B.Sc के अंदर पढ़ते आते हो, आपको मैकेनिक्स पढ़ना है। इसके अंदर मैंने दो कैटेगरी करती है, आप B.Sc के अंदर दोनों को एक जगह ही पढ़ते हो, पर यहां अपन दोनों को अलग-अलग पढ़ेंगे। वेव एंड ऑसिलेशन को अलग पढ़ेंगे, मैकेनिक्स वाले पार्ट को अलग पढ़ेंगे, ठीक है। ऑप्टिक्स पढ़ेंगे, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पढ़ेंगे। ये तीनों B.Sc पार्ट फर्स्ट का सिलेबस है। किसका है? B.Sc पार्ट फर्स्ट का, पार्ट फर्स्ट ईयर का। क्लियर? फिर आता हमारा electronics, thermodynamics and statistical physics और मैथमेटिकल फिजिक्स। ये आपके सेकंड ईयर के हैं बेटा। किसके हैं? सेकंड ईयर में पढ़ी थी, बट जहां पढ़ी थी उस समय थ्योरी पढ़ी थी केवल। यहां पे आपको न्यूमेरिकल सोल्व करने और थ्योरी के अंदर जो छोटे वाले क्वेश्चंस किस तरीके से बनते हैं वो इंपॉर्टेंट है यहां पे, तो उसको यहां पे अपन क्या करेंगे, देखेंगे। सारी सारी टॉपिक्स के जो छोटे क्वेश्चंस बनते हैं, न्यूमेरिकल कैसे सोल्व होता है, वो सारा यहां पे, यहां पे हमारा फोकस यही रहेगा। अभी इस बैच के अंदर हमारा ये फोकस नहीं है कि हम जानते हैं कि इस प्रकार उपरोक्त संबंध, इस संबंध को ये पूरी थ्योरी लिखना, नहीं, हमें टारगेट ये करना होता है इस, इसके अंदर कि आपका जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, CUET हो चाहे RU हो चाहे डीयू हो चाहे बीएच, ये CUET के अंदर आ गए सारे और RU सेपरेट, तो दोनों के पूछने के थोड़ा तरीका अलग है। और जो CUET का स्लिप जो आपका पैटर्न रहेगा थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड रहेगा RU से। RU में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि टाइम पीरियड क्या होता है, दो घंटे होते हैं, 120 मिनट में 100 क्वेश्चन करने होते हैं आपको। आओ, उसके बाद आती है आपकी quantum and spectroscopy, nuclear and particle physics and solid state physics. ये तीनों आप अभी अभी पढ़ के आए हो B.Sc पार्ट थर्ड के अंदर। क्लियर है? अब देखो, मैंने अभी मेरे पास लास्ट ईयर आपको पता है, अभी बैनर आ जाएगा, लास्ट ईयर भी सिलेक्शन थे, उससे लास्ट ईयर की बात कर रहा हूं मैं, 2022 वाले एग्जाम की बात कर रहा हूं। कृष्ण गोपाल इसकी फर्स्ट रैंक थी और विशाल की सेकंड रैंक थी और इसके बाद फोर्थ रैंक रिमझिम की थी, मनीषा की नाइन्थ रैंक थी, मनीषा यादव की इलेवेंथ रैंक थी। इसी तरीके से लास्ट ईयर भी काफी रिजल्ट थे और इसी के अंदर एक रिजल्ट और भी है, ठीक है। तो ये सारे रिजल्ट्स तो मैं आपको, और आपको राजस्थान यूनिवर्सिटी में पढ़ ही रहे हैं बच्चे, तो आप उनसे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। राजस्थान यूनिवर्सिटी में एट प्रेजेंट टाइम पढ़ रहे हैं, लास्ट ईयर है इनका, इससे पीछे वाले प्रीवियस वाले बच्चों का भी मैं डाटा तुम्हें दूंगा तो उसका भी तुम्हें पता चल जाएगा कि कैसे और क्या है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। रिजल्ट्स की तो बात यह है कि आप आराम से यूनिवर्सिटी में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनसे पूछ सकते हो। सबसे बड़ा मुद्दा है हमारा फीस का। किसका है? फीस का। देखो, आपको लग रहा होगा कि फीस थोड़ी ज्यादा है, पर आप एक बात ध्यान रखना, जो आपकी फी है वो कितनी है आपकी, छह हजार रुपए। यदि बच्चा दो इंस्टॉलमेंट में देना चाहता है तो फिर आपको सात हजार रुपए देने पड़ेंगे, पैंतीस सौ प्लस पैंतीस सौ, ठीक है। ये एक साथ डिपॉजिट कराने की फीस है छह हजार रुपए, क्लियर। और दूसरी बात, आपका टाइम क्या रहेगा, तो मॉर्निंग अभी के लिए जो टाइमिंग है वो मॉर्निंग इलेवन से आपका ट्वेल्व थर्टी तक एक क्लास रहेगी आशीष सर की अभी, ठीक है। उसके बाद मेरी क्लासेज आने लग जाएंगी एक तारीख से, तो ये आपको दो टीचर पढ़ाएंगे, आशीष सर और मैं खुद दो पढ़ाएंगे। पूरा सिलेबस, पूरा टाइम टू टाइम और पेपर पैटर्न। हाँ, जो बच्चे ऑफलाइन आते हैं उनके लिए आपका पंद्रह दिन का डेमो फ्री देंगे। आराम से पंद्रह दिन में आदमी ये पता लगा सकता है कि मुझे बेनिफिट है या नहीं है। ऑनलाइन वाले बच्चों के लिए आपकी दस क्लासेज यूट्यूब पे फ्री रहेंगी, प्रत्येक टीचर की दस क्लासेज आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगी। और अब आपकी पहली क्लास जो स्टार्ट होगी वो आशीष सर की स्टार्ट होगी। आपको और किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन लेनी है तो वो seven six double one nine eight double one double one, ठीक है। ये कोर्स आप एप्लीकेशन से भी परचेज कर सकते हो जाके, और जो बच्चे एप्लीकेशन से परचेज नहीं करना चाहते हैं वो इस नंबर पे संपर्क कर ले, मैं बता दूंगा किस तरीके से क्या प्रोसीड रहेगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। अब आपकी जो पहली बुक स्टार्ट कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं थर्मोडायनामिक्स एंड स्टेटिस्टिकल फिजिक्स। ये आराम से यूट्यूब पे चलेगी कुछ टाइम के लिए। आपको लाइव लेना है तो कल से लाइव ज्वाइन कर लेना, अदरवाइज आपको रिकॉर्डेड क्लासेस यूट्यूब के ऊपर मिलेंगी। और डेमो यदि लाइव लेना है तो आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, एप्लीकेशन पे लाइव डेमो में क्लासेस चलेंगी, बट जो आपकी क्लासेस यूट्यूब पे आएंगी वो रिकॉर्डेड क्लासेस आएंगी, ठीक है। क्योंकि हम एप्लीकेशंस पे लाइव करेंगे तो आपको मान लो डेमो लाइव लेना है तो आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, उसमें डेमो का सेक्शन है, उसमें आपको लाइव मिल जाएगी। यदि आपको रिकॉर्डेड लेनी है तो यूट्यूब पे अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगी दो हज़ार चौबीस राजस्थान यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम या यूआरटीपीजी के नाम से, उसमें आप जाकर आपसे क्लास ले सकते हो, ठीक है। तो आज के लिए तो इतना ही, बाकी अब आशीष सर की क्लास चलेगी तो आप रेगुलर क्लास लीजिएगा, और जब आपको ऐसा लगे कि कोर्स परचेज करना चाहिए तब आप या तो इस नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिएगा या Amplitude Classes के जो प्ले स्टोर पे जो एप्लीकेशन है उसमें जाकर आप डायरेक्ट भी कोर्स परचेज कर सकते हो। राम राम सा, धन्यवाद। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, जो अपना नया जो सब्जेक्ट स्टार्ट होगा उसके साथ। सबसे पहले जो सब्जेक्ट मैं पढ़ाऊंगा आपको, वो जो सब्जेक्ट पढ़ाएंगे वो आपको पढ़ाऊंगा न्यूक्लियर एंड पार्टिकल फिजिक्स, तो वो मैं एक तारीख से पढ़ाऊंगा। उससे पहले आशीष सर की क्लास चलेगी थर्मोडायनेमिक्स स्टैटिकल फिजिक्स की, ठीक है। राम राम सर।